Welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में जो आपका Rajasthan Forest Guard का एग्ज़ाम होने वाला है 12 नवंबर और 13 नवंबर को, उसी के टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। और मैं आप लोगों को ये 100% गारंटी देता हूँ कि Rajasthan Forest Guard के एग्ज़ाम में बिल्कुल ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सभी बच्चे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिए। जब आप नोटिफिकेशन बेल ऑन करेंगे तभी मेरा नया नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक आसानी से पहुंच जाएगी। स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो आज के इस टॉपिक में हम लोग भारतीय संविधान और राज्य व्यवस्था से दो टॉपिक कवर करेंगे। पहला टॉपिक रहेगा आपका भारत का संवैधानिक विकास और दूसरा टॉपिक रहेगा संविधान की उद्देशिका, विशेषताएं एवं नागरिकता। तो खुद से प्रयास कीजिएगा इन सभी क्वेश्चन के आंसर देने का। दो से तीन सेकंड के बाद मैं आंसर क्लियर कर दूंगा। तो आज के सेशन में पहला क्वेश्चन रहेगा, गाइस वीडियो को शेयर कर दीजिए आप लोग जल्दी से जल्दी, ताकि हम लोग अपनी क्लास जो है वो स्टार्ट कर सकें। सेशन को शेयर कर दीजिए सभी बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा। तो पहला क्वेश्चन आज का ये रहा, निम्नलिखित में से किस अधिनियम के अंतर्गत भारतीय विधान परिषद को बजट पर बहस करने की शक्ति प्राप्त हुई है? ऑप्शन बी, भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे। दूसरा क्वेश्चन, संविधान सभा में सदस्यों का चुनाव कैसे हुआ था? संविधान सभा में सदस्यों का चुनाव प्रांतीय विधानसभाओं के द्वारा हुआ था। सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। ऑप्शन बी। तो गाइस मिलान कैसे करना है, मिलान करना सीख लीजिए आप लोग, क्योंकि मिलान वाले क्वेश्चन ये मान के चलिए लगभग दो से तीन क्वेश्चन इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो मिल, मिलान वाले होते हैं। पिट्स का भारतीय अधिनियम सत्रह सौ चौरासी, नियंत्रण परिषद की स्थापना, ठीक है। नियामक अधिनियम सत्रह सौ तिहत्तर, सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना। इसके बाद चार्टर अधिनियम अठारह सौ तेरह, इंग्लिश मशीनरियों को भारत में कार्य करने की अनुमति। चार्टर अधिनियम अठारह सौ तैंतीस, गवर्नर जनरल की परिषद में कानूनी सदस्य की नियुक्ति। तो इस प्रकार से आप मिलान कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखेगा, निम्नलिखित में से किस अधिनियम में कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना का प्राविधान किया गया था?
रेगुलेटिंग एक्ट 1773। वीडियो को शेयर कर दीजिए सभी बच्चे। अगला क्वेश्चन, केंद्र में द्वैत शासन किस अधिनियम के अंतर्गत स्थापित किया गया? केंद्र में द्वैत शासन किस अधिनियम के अंतर्गत जो है स्थापित किया गया? भारत सरकार अधिनियम 1935। अगला क्वेश्चन देखिएगा गाइस, कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत संविधान निर्मात्री परिषद में प्रत्येक प्रांत को आवंटित सदस्य संख्या निर्धारित करने के लिए एक प्रतिनिधि कितनी जनसंख्या के अनुपात में था? 10 लाख व्यक्ति, ऑप्शन बी। सातवां क्वेश्चन देखिएगा, एक निर्वाचित संविधान सभा द्वारा सर्वप्रथम भारत के संविधान का निर्माण करने का प्रस्ताव किया गया था। तो ये जो प्रस्ताव है क्रिप्स मिशन के द्वारा प्रस्ताव किया गया था। आठवां क्वेश्चन, भारत में उपनिवेशी शासन के संदर्भ में अठारह सौ तिरासी में इल्बर्ट बिल का उद्देश्य था। भारत में उपनिवेशी शासन के संदर्भ में अठारह सौ तिरासी में इल्बर्ट बिल का उद्देश्य क्या था? ऑप्शन ए, जहां तक अदालतों की दांडिक अधिकारिता का संबंध था, भारतीय तथा यूरोपीय लोगों को बराबरी पर रखना। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रपति की अध्यादेश निर्गत करने की शक्ति प्रेरित है। राष्ट्रपति की अध्यादेश निर्गत करने की शक्ति ये किससे प्रेरित है? भारत सरकार अधिनियम 1935 द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा गाइस, भारतीय विधान पालिका, भारतीय विधान पालिका प्रथम बार द्विसदनीय बनाई गई। तो भारतीय विधान पालिका प्रथम बार द्विसदनीय ये कब बनाई गई? तो ये बनाई गई थी 1919 के भारत सरकार अधिनियम द्वारा। ऑप्शन सी जो है आपका ये बिल्कुल सही हो जाएगा। सो गाइस, आज के सेशन में अगला क्वेश्चन रहेगा, 1919 के भारत शासन अधिनियम की निम्नलिखित में से कौन सी प्रमुख विशेषताएं हैं? विशेषता या विशेषताएं हैं। निम्नलिखित कूटों के आधार पर सही उत्तर चुनें। ऑप्शन सी यानी कि पहला और तीसरा। चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। भारत परिषद की समाप्ति किसके द्वारा हुई? भारत परिषद की जो समाप्ति है गाइस ये किसके द्वारा हुई? 1947 का अधिनियम, ऑप्शन सी।
आज के सेशन में अगला क्वेश्चन रहेगा, भारत के संविधान का प्रारूप तैयार करने वाली संविधान सभा के सदस्यों को कौन नामित करता है? ऑप्शन सी, विभिन्न प्रांतों की विधानसभाओं द्वारा चुना गया। चौदहवां क्वेश्चन देखिएगा, किस अधिनियम ने भारतवासियों को अपने देश के प्रशासन में कुछ हिस्सा लेना संभव बनाया? चार्टर एक्ट 1833, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन, स्वतंत्र भारत की संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? स्वतंत्र भारत की संविधान सभा के अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो ऑप्शन बी जो है आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सोलहवां क्वेश्चन देखिएगा, 1946 में निर्मित अंतरिम सरकार में कार्यपालक परिषद के उपसभापति कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू। संविधान सभा के चुने हुए स्थायी सदस्य कौन थे गाइस? संविधान सभा के चुने हुए स्थायी सदस्य कौन थे? Doctor Rajendra Prasad, option C. अठारहवां क्वेश्चन, अखिल भारतीय महासंघ स्थापित करने का प्रावधान शामिल किया गया था। अखिल भारतीय महासंघ स्थापित करने का प्रावधान किसमें शामिल किया गया था? सुगा जी शामिल किया गया था भारत सरकार अधिनियम 1935 में, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन, भारत की संविधान निर्मात्री सभा के अध्यक्ष कौन थे? परीक्षा की दृष्टि से काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सभी। राजेंद्र प्रसाद, ऑप्शन ए। बीसवां क्वेश्चन, भारत के लिए संविधान की रचना हेतु संविधान सभा का विचार निम्नलिखित में से सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत किया था? सुगा ये प्रस्तुत किया था स्वराज पार्टी ने 1934 में। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। आज के इस सेशन में अगला क्वेश्चन रहेगा, निम्नलिखित में से कौन कौन से कथन संविधान सभा के विषय में नहीं है? तो ए वाला जो ऑप्शन है आपका पहला और दूसरा। अब देखिएगा कथन ए और कारण आर. कथन ए को पढ़ना है आपको, कारण आर को पढ़ना है, ठीक है। तो ऑप्शन सी जो है आपका ये बिल्कुल सही हो जाएगा। कथन सही है पर कारण गलत है। ये वाला जो कथन है ये सही हो जाएगा और कारण आर जो है ये गलत हो जाएगा। बेमर योजना के अनुसार कार्यकारी परिषद में हिंदू और मुस्लिम सदस्यों की संख्या समान होती थी।
चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन क्या है देखिएगा, भारतीय संविधान सभा की स्थापना की गई थी। भारतीय संविधान सभा की स्थापना कब की गई थी? 9 दिसंबर 1946 को। तो बी वाला जो ऑप्शन है आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चौबीसवां क्वेश्चन, भारतीय संविधान को बनाने हेतु संविधान सभा के कुल कितने अधिवेशन हुए थे? तो कुल कितने अधिवेशन हुए थे? कुल 12 अधिवेशन हुए थे। तो सी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सो गाइस अगला क्वेश्चन, संविधान सभा में वयस्क मताधिकार को 15 वर्ष के लिए स्थगित करने की बात किसने कही थी? ऑप्शन सी मौलाना आजाद ने की थी। सो गाइस अगला क्वेश्चन, 1935 के अधिनियम द्वारा स्थापित संघ में अवशेष शक्तियां किसको दी गई थी? 1935 के अधिनियम द्वारा स्थापित संघ में अवशेष शक्तियां किसको दी गई थी? ये शक्तियां गवर्नर जनरल को दी गई थी। तो ऑप्शन सी जो है आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। सत्ताईसवां क्वेश्चन देखिएगा क्या है, निम्नलिखित में से संविधान सभा की संघ संविधान समिति का अध्यक्ष कौन था? जो भी क्वेश्चन मैं आप लोगों को करा रहा हूं सभी क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट हैं परीक्षा की दृष्टि से। ऑप्शन सी पंडित जवाहरलाल नेहरू। अगला क्वेश्चन अट्ठाईसवां, 1935 के अधिनियम के तहत कराए गए विधानसभा चुनाव में किस राज्य में कांग्रेस ने पूर्ण बहुमत नहीं प्राप्त किया? बंगाल। बंगाल करेक्ट आंसर हो जाएगा। उनतीसवां क्वेश्चन, किस कानून के तहत वायसराय को अपनी कार्यकारिणी के सदस्यों की संख्या में वृद्धि का अधिकार दिया गया? तो भाई राइट आंसर हो जाएगा 1861, ऑप्शन ए। चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। निम्नांकित में से कौन सा एक भारत शासन अधिनियम 1935 में स्वीकार किया हुआ महत्वपूर्ण और स्थायी अवयव नहीं है? तो भाई राइट आंसर हो जाएगा देश के लिए लिखित संविधान, ऑप्शन ए। इकतीसवां क्वेश्चन देखिएगा, भारत का संविधान पूर्ण रूप से तैयार हुआ था। तो भारत का संविधान पूर्ण रूप से कब तैयार हुआ था? तो ये तैयार हुआ था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान कब लागू हुआ था? तो भारतीय संविधान जो है गाइस ये लागू हुआ था 26 जनवरी 1950 को।
तैतीसवां क्वेश्चन, संविधान सभा के सम्मुख संविधान की प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा? तो इसका जो प्रस्ताव है जवाहरलाल नेहरू ने रखा, श्री जवाहरलाल नेहरू। अगला क्वेश्चन, भारत के संविधान में केंद्र और राज्यों के बीच किया गया शक्तियों का विभाजन इनमें से किसमें उल्लेखित योजना पर आधारित है? सो गाइस ये आधारित है भारत सरकार अधिनियम 1935, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस वर्ष संसद ने भारतीय संविधान अपनाया? किस वर्ष संसद ने भारतीय संविधान अपनाया? 1950 में संसद ने भारतीय संविधान जो है ये अपनाया था। सो गाइस आज के सेशन में अगला क्वेश्चन रहेगा, वर्ष 1946 के चुनाव के पश्चात मुस्लिम लीग ने किस प्रांत में अपनी सरकार बनाई? आंसर हो जाएगा बंगाल। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, सैंतीसवां क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से किसने सुझाव दिया था कि भारत की स्वतंत्रता के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को एक राजनीतिक दल के रूप में भंग कर दिया जाना चाहिए? Mahatma Gandhi, option D. अगला क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, उपयुक्त कथनों में से कौन सा सही है? ऑप्शन सी, पहला और दूसरा, ये दोनों ही सही हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, उपयुक्त कथनों में से कौन से सही हैं? 39, तो ऑप्शन we जो है आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, पहला वाला। भारत की संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज का प्रारूप 22 जुलाई 1947 को अपनाया था। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। कथन ए और कारण आर देखिएगा और पढ़िए और आंसर दीजिए आप। ऑप्शन we जो है आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ए और आर दोनों सत्य हैं, परंतु आर ए की सही स्पष्टीकरण नहीं है। ठीक है, next question, doctor B R Ambedkar की अध्यक्षता में संविधान सभा की प्रारूप समिति कितने अन्य सदस्य थे? डॉक्टर बी आर अंबेडकर की अध्यक्षता में संविधान सभा की प्रारूप समिति में कितने अन्य सदस्य थे? ये क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। कुल छह अन्य सदस्य थे, ऑप्शन we. अगला क्वेश्चन देखिएगा गाइस, भारतीय संविधान सभा की प्रारूप समिति का अध्यक्ष कौन था? Doctor Bhimrao Ambedkar, option A जो है आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन, 1937 के चुनाव के पश्चात यूपी में गठित मंत्रिमंडल में किसको वित्त विभाग दिया गया था? रफ़ी अहमद किदवई, ऑप्शन सी। संविधान सभा ने, अगला क्वेश्चन है कि संविधान सभा ने डॉक्टर बी आर अंबेडकर की अध्यक्षता में प्रारूप समिति का गठन कब किया? 29 अगस्त 1947, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, 45 क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस अधिनियम ने संवैधानिक निरंकुशता के सिद्धांत का अनुमोदन किया? तो राइट आंसर हो जाएगा 1935 का अधिनियम, ऑप्शन सी। आज के सेशन में अगला क्वेश्चन रहेगा, संविधान सभा की प्रांतीय संविधान समिति का अध्यक्ष कौन था? सरदार पटेल, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म और मृत्यु कब हुआ था? ऑप्शन बी, अठारह सौ इक्यानवे में जन्म हुआ था और 1956 में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की मृत्यु हुई थी। यह आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन, किस वर्ष में जन गण मन को भारत के राष्ट्रगान के रूप में अपनाया गया? तो ये अपनाया गया था वर्ष 1950 में। तो ऑप्शन सी जो है आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा गाइस क्या है। क्वेश्चन है कि संविधान पांडुलेखन समिति का निम्न में से कौन सदस्य नहीं था? पंडित जवाहरलाल नेहरू, ऑप्शन डी। भारतीय संविधान को अपनाया गया था, भारतीय संविधान को अपनाया गया था संविधान सभा द्वारा, ऑप्शन ए जो है आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, भारत के संविधान के निर्माण में संविधान सभा को कितना समय लगा? दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन। तो ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, भारत शासन द्वारा राजकीय चिन्ह स्टेट एल्बम कब से अंगीकृत किया गया? तो ये अंग-, अंगीकृत किया गया था 26 जनवरी 1950 को। तो ऑप्शन डी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन, संविधान निर्मात्री परिषद की झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? Doctor Rajendra Prasad, option B जो है आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा गाइस, भारत को एक संविधान देने का प्रस्ताव संविधान सभा द्वारा पारित किया गया था। भारत को एक संविधान देने का प्रस्ताव संविधान सभा द्वारा कब पारित किया गया था? यह पारित किया गया था 26 जुलाई 1946 को। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, भारत की स्वतंत्रता के समय इंग्लैंड में किस पार्टी की सरकार थी? तो भारत की स्वतंत्रता के समय इंग्लैंड में किस पार्टी की सरकार थी? लेबर पार्टी की। ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। सो गाइस अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान सभा की पहली बैठक ये कब हुई थी? तो भारतीय संविधान सभा की जो पहली बैठक हुई थी सो गाइस ये हुई थी 9 दिसंबर 1946 को। ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, बी आर अंबेडकर का संविधान सभा में निर्वाचन हुआ था। तो बी आर अंबेडकर का संविधान सभा में निर्वाचन हुआ था मुंबई प्रेसिडेंसी में से। ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा गाइस, निम्नलिखित अधिनियमों में से किस अधिनियम के फलस्वरूप बर्मा भारत से अलग हुआ? Option C government of India act 1935। Next question, Bharat की संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज को सर्वप्रथम कब स्वीकार किया? 22 जुलाई 1947 ईस्वी को। तो ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव निम्न में से किस एक के द्वारा प्रस्तुत किया गया था? यह प्रस्ताव जो है पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा पारित किया गया था, सॉरी प्रस्तुत किया गया था। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को किसके द्वारा अधिनियमित किया गया था? किसके द्वारा अधिनियमित किया गया था? संविधान सभा द्वारा। ये आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन अगस्त 1946 ईस्वी में गठित प्रथम अंतरिम राष्ट्रीय सरकार का सदस्य नहीं था? Doctor S Radhakrishnan, option C. अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस एक अधिनियम द्वारा भारत में संघीय न्यायालय की स्थापना की गई थी? उपयुक्त में से कोई नहीं। चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। क्वेश्चन है गाइस, संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? V N Rao. अगला क्वेश्चन देखिएगा, भारत में स्वतंत्रता के पश्चात मंत्रिमंडल का कानून मंत्री कौन था? Doctor V R V R Ambedkar, option D.
आज के सेशन में अगला क्वेश्चन रहेगा गाइस, निम्नलिखित में से कौन संविधान प्रारूप समिति के सदस्य थे? नीचे दिए गए कोड का प्रयोग करते हुए सही उत्तर का चयन कीजिए। तो ऑप्शन सी जो है आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पहला एन गोपाला स्वामी, थर्ड अलादी कृष्णा स्वामी अय्यर। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन है गाइस, किसने कहा था संविधान सभा कांग्रेस थी और कांग्रेस भारत था? तो ये कहा था ऑस्टिन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, अगला क्वेश्चन क्या देखिएगा, भारतीय इतिहास के संदर्भ में प्रांतों में संविधान सभा के सदस्य प्रांतीय विधान सभाओं द्वारा निर्वाचित हुए थे। तो सी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा गाइस, निम्नलिखित में से संविधान सभा के बारे में गलत कथन कौन सा है? संविधान सभा के बारे में गलत कथन हो जाएगा ऑप्शन सी, इसका निर्वाचन सार्वभौम वयस्क मताधिकार के आधार पर किया गया। सत्रहवां क्वेश्चन देखिएगा, थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं फिलहाल। सूची एक्स को सूची 22 से सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो बी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। एच सी मुखर्जी संविधान सभा के पहले उपाध्यक्ष थे। इसके बाद के एम मुंशी प्रारूप समिति के मूलतः एकमात्र कांग्रेसी सदस्य थे K M Munshi. V T Krishnamachari Rajasthan की रियासतों का प्रतिनिधित्व करने वाले संविधान सभा के सदस्य थे ये। और एच सी मुखर्जी संघ संघ संविधान समिति के अध्यक्ष, ये आपको सॉरी पंडित जवाहरलाल नेहरू जो थे, एक बार फिर से मिलान कर लीजिए, थोड़ा सा गलत हो गया है फिलहाल। सबसे पहले आप लोग आंसर देख लीजिए, बी वाला जो ऑप्शन है आपका करेक्ट हो जाएगा। मिलान कैसे करना है, एच सी मुखर्जी संविधान सभा के पहले उपाध्यक्ष, इसके बाद के एम मुंशी प्रारूप समिति के मूलतः एकमात्र कांग्रेसी सदस्य, फिर इसके बाद वी टी कृष्णामाचारी राजस्थान की रियासतों का प्रतिनिधित्व करने वाले संविधान सभा के सदस्य, जवाहरलाल नेहरू संघ संविधान सभा के अध्यक्ष। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा क्या है, रेड क्लिफ, रेड क्लिफ समिति किस, किस लिए नियुक्त की गई थी? रेड क्लिफ समिति किस, किस लिए नियुक्त की गई थी? तो रेड क्लिफ जो है गाइस ये भारत और पाकिस्तान के बीच सीमाओं को निर्धारित करने के लिए की गई थी नियुक्ति। ठीक है, अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान सभा में कुल कितनी महिला सदस्यताएं थीं? पंद्रह, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, संविधान सभा में भारतीय संविधान का तृतीय वाचन कब प्रारंभ हुआ था? संविधान सभा में भारतीय संविधान का तृतीय वाचन कब प्रारंभ हुआ था? चौदह नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। तो ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, भारत का संविधान अंगीकृत एवं अधिनियमित ये कब हुआ था? ऑप्शन सी नवंबर, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। अगला क्वेश्चन, भारत का संघीय न्यायालय निम्नलिखित में से किस वर्ष में स्थापित किया गया था? तो ये स्थापित किया गया था वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस में। तो बी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ से हमारा दूसरा टॉपिक स्टार्ट हो जाता है, संविधान की उद्देशिका, विशेषताएं एवं नागरिकता। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा, निम्न शब्दों पर विचार करें, सही शब्दों को विचारानुसार क्रम में दीजिएगा। तो अगर हम आंसर की अगर हम बात करें तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। और सही क्रम में अगर आपको मिलाना है तो पहले पे आ जाएगा धर्मनिरपेक्ष, ठीक है, दूसरे पे आ जाएगा समाजवादी, तीसरे पे आ जाएगा सार्वभौमिक, चौथे पे आ जाएगा प्रजातांत्रिक। अगला क्वेश्चन, संविधान के निम्नांकित में से किस प्रावधान के अंतर्गत भारतीय संसद को नया राज्य बनाने का अधिकार है? अनुच्छेद तीन। सो क्या तीसरा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा, निम्नलिखित शब्दों में से कौन से शब्द बयालीसवें संवैधानिक संशोधन द्वारा प्रस्तावना में जोड़े गए हैं? सही उत्तर का चयन नीचे दिए गए कूटों के उपयोग से कीजिए। तो ऑप्शन डी जो है आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सेकंड ग्राम स्वराज, थर्ड पंथ निरपेक्षता, चौथा है संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न। अगला क्वेश्चन, भारत एक गणतंत्र है, इसका अर्थ क्या होता है? अगर हम इसके आंसर की अगर हम बात करें तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, भारत में वंशानुगत शासन नहीं है। अगला क्वेश्चन, भारत के संविधान के आमुख का लक्ष्य उसके सभी नागरिकों के लिए सुनियोजित करता है।
तो अगर हम आंसर की बात करें तो ए वाला जो ऑप्शन है आपका ये बिल्कुल सही हो जाएगा। पहला है सामाजिक तथा आर्थिक न्याय, दूसरा है विचार तथा अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। सो गाइस अगला क्वेश्चन, भारत में लौकिक सार्वभौमिकता है क्योंकि संविधान की प्रस्तावना आरंभ होती है। तो संविधान की प्रस्तावना आरंभ होती है जनता के जनतंत्र शब्दों से। तो बी वाला जो ऑप्शन है आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सो गाइस अगला क्वेश्चन देखिएगा, संविधान की प्रस्तावना के बारे में कौन सा सही है? संविधान की प्रस्तावना के बारे में कौन सा सही है? ऑप्शन डी जो है आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। उक्त शब्द संविधान की प्रस्तावना के अंग नहीं है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, कल्याणकारी राज्य का उद्देश्य क्या है? वेलफेयर स्टेट, कल्याणकारी राज्य वेलफेयर का उद्देश्य क्या है? तो ऑप्शन बी जो है आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, कमजोर वर्गों के कल्याण का प्रबंध करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, संविधान की उद्देशिका के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करिए और दिए गए कूट की सहायता से बताइए कि इनमें से कौन सा सही है। तो भाई राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, दूसरा, तीसरा और चौथा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, भारतीय गणतंत्र की 26/11/1950 को सही संवैधानिक वस्तु स्थिति क्या थी जब संविधान लागू किया गया था? तो भाई राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य। ग्यारहवां क्वेश्चन देखिएगा गाइस, निम्न में से कौन सही है? निम्न में से कौन सही है? तो भाई राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, सामाजिक समानता संविधान में प्रत्याभूत नहीं है। अगर हम अगले क्वेश्चन की बात करें, भारत के संदर्भ में निम्न में से कौन धर्मनिरपेक्ष शब्द का सही भाव व्यक्त करता है? तो अगर हम आंसर की बात करें तो ए वाला जो ऑप्शन है आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, भारत में अनेक धर्म हैं। तेरहवां क्वेश्चन, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द सन 1975 में भारतीय संविधान की प्रस्तावना में सम्मिलित नहीं था? तो भाई राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, अखंडता।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भारत के संविधान की उद्देशिका में नहीं है? तो अगर हम आंसर की अगर हम बात करें तो राइट आंसर हो जाएगा समाजवादी, ऑप्शन ए। सो गाइस अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस वाद में उच्चतम न्यायालय ने धारणा प्रस्तुत की कि उद्देशिका संविधान का भाग है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मुंबई बनाम यूनियन ऑफ इंडिया। सोलहवां क्वेश्चन गाइस है, निम्नलिखित में से कौन सी भारतीय संविधान की विशेषता नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सी भारतीय संविधान की विशेषता नहीं है? तो भाई राइट आंसर हो जाएगा स्वतंत्र न्यायपालिका, ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जिन बच्चों ने टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है ज्वाइन कर लीजिए, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य का सबसे महत्वपूर्ण तत्व है? कौन सा राज्य का सबसे महत्वपूर्ण तत्व है, ये क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो राइट आंसर हो जाएगा शासनाध्यक्ष, ऑप्शन डी जो है आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, भारतीय संविधान की प्रस्तावना के सिलसिले में निम्नलिखित में से कौन सा क्रम सही है? तो यहाँ पर क्रम की बात हो रही है, आंसर की बात करें तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा, गणतंत्र, जनवादी, धर्मनिरपेक्ष, समाजवादी, सार्वभौम सत्ता संपन्न। उन्नीसवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन भारत को धर्मनिरपेक्ष राज्य वर्णित करता है? निम्नलिखित में से कौन भारत को धर्मनिरपेक्ष राज्य वर्णित करता है? सो गाइस राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, मौलिक अधिकार। अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें, अगला क्वेश्चन है गाइस, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जिन आदर्शों एवं उद्देश्यों की रूपरेखा दी गई है उनकी व्याख्या की गई है। तो भाई राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, मूल अधिकारों के अध्याय से। अगला क्वेश्चन देखिएगा, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित में से किस स्वतंत्रता का वर्णन नहीं है? तो अगर हम आंसर की बात करें तो राइट आंसर हो जाएगा विश्वास की स्वतंत्रता, ऑप्शन सी। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत भारतीय संविधान की प्रस्तावना में शब्द सम्मिलित नहीं थे। ऑप्शन सी, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और गणराज्य।
अगला क्वेश्चन, संविधान में दिया गया है आमुख, नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर का चयन कीजिए। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, दूसरा, तीसरा और चौथा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, समाजवादी तथा धर्मनिरपेक्ष शब्द संविधान की प्रस्तावना में सम्मिलित किए गए थे। तो अगर हम आंसर की बात करें, आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, इकतालीस संशोधन द्वारा। पच्चीसवां क्वेश्चन, सभी व्यक्ति पूर्णता और समान रूप से मानव हैं, यह सिद्धांत जाना जाता है। तो गाइस ये सिद्धांत जाना जाता है सार्वभौमिकता। ऑप्शन ए जो है आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों का विचार लिया गया है। सो गाइस भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों का विचार जो ये कहाँ से लिया गया है? ये विचार लिया गया है फ्रांस के संविधान से। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन, राज्यसभा के गठन में प्रतिभा, अनुभव एवं सेवा को प्रतिनिधित्व देने में भारतीय संविधान निर्माता निम्नांकित उदाहरण से प्रभावित हुए थे। तो अगर हम आंसर की बात करें, राइट आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। अगला क्वेश्चन, शून्यकाल संसदीय व्यवस्था किस देश की देन है? शून्यकाल संसदीय व्यवस्था किस देश की देन है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो अगर हम आंसर की बात करें तो ऑप्शन ए जो है आपका भारत की, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, भारतीय संविधान में अन्य देशों के संविधानों से कुछ विशेषताओं को लिया गया है, किस देश का राज्य के नीति निर्देशक तत्व के निर्माण में योगदान है? अगर हम आंसर की बात करते हैं तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जापान। अगला क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण भारतीय परिसंघ और अमेरिका परिसंघ में समान रूप में पाया जाता है? ऑप्शन सी, न्यायपालिका की द्वैतता। अगला क्वेश्चन देखेगा, सूची एक भारतीय संविधान के मत और सूची दो जिस देश से अपनाया गया के साथ सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो भाई राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। आयरलैंड की बात करें, आयरलैंड राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत।
संयुक्त राज्य अमेरिका मूल अधिकार, कनाडा संघ राज्य सूची, संघ राज्य संबंधी समवर्ती सूची। इसके बाद आपका आ जाता है ऑस्ट्रेलिया, भारतीय राज्यों का संघ तथा संघ में अधिक शक्ति निहित है। तो इस प्रकार से आप इन सूचियों का मिलान आसानी से कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन, भारत ने समवर्ती सूची की संकल्पना उद्धृत की है। भारत ने समवर्ती सूची की संकल्पना उद्धृत की है यूएस के संविधान से। तो ऑप्शन ए जो है आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए और सूची के नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर का चयन करना है आप लोगों को। क्वेश्चन नंबर है तैंतीस। तो आंसर मैं क्लियर कर देता हूं, ऑप्शन बी जो है आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए मिलान कैसे करना है। इंग्लैंड विधि का शासन, ऑस्ट्रेलिया विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया, कनाडा राष्ट्रपति के विचारार्थ राज्यपाल द्वारा विधेयक सुरक्षित रखना, जापान वृत्त उभयनिष्ठ सूची। तो इस प्रकार से आप इस सूची का मिलान कर सकते हैं। चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। उसी प्रकार से अगला क्वेश्चन रहेगा, मिलान करने वाला है। सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए और सूची के नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो सबसे पहले मैं आंसर क्लियर कर देता हूं। ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, संयुक्त राज्य अमेरिका मूल अधिकार, कनाडा शासन की संसदीय प्रणाली, और इसके बाद आ जाएगा आपका, थोड़ा सा रॉन्ग हो गया है, फिर से इसका मिलान करते हैं सोच समझ कर, ठीक है। दूसरे का हो जाएगा संयुक्त राज्य अमेरिका, संयुक्त राज्य अमेरिका का मूल अधिकार, और इसके बाद जर्मनी का शासन की संसदीय प्रणाली, और इसके बाद हो जाएगा कनाडा आपात उपबंध, और इसके बाद यूके राजनीति के निर्देशक तत्व। तो इस प्रकार से आप लोग मिलान कर सकते हैं, ठीक है। पैंतीसवां क्वेश्चन देखिएगा गाइस, लोकहित मुकदमे की संकल्पना का प्रारंभ हुआ था। तो लोकहित मुकदमे की संकल्पना, संकल्पना का प्रारंभ हुआ था यूनाइटेड किंगडम में। ऑप्शन ए जो है आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, न्यायिक पुनर्विलोकन की व्यवस्था, ऑप्शन बी केवल यूएसए में है। ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है?
संयुक्त राज्य अमेरिका में सरकार की संघीय प्रणाली है, तो ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। भारतीय संसदीय प्रणाली ब्रिटिश संसदीय प्रणाली से इस बात से भिन्न है कि भारत में न्यायिक पुनर्विलोकन की प्रणाली, तो डी वाला जो ऑप्शन है आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा, भारत की संघात्मक व्यवस्था निम्नलिखित में से किस देश से संबंधित है? तो गाइस ये किस देश से संबंधित है? तो ये जो है ये आयरलैंड से संबंधित है, तो ऑप्शन डी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, भारत में न्यायिक पुनःपरीक्षण की संकल्पना निम्नलिखित देश के संविधान से ली गई है, तो ये ली गई है यू एस एस आर से, तो ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा।